नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है SBI Securities से फंड विड्रॉ कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो देखते ना, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। सबसे पहले जो है SBI Securities का जो मोबाइल ऐप है उसको आप लॉगिन कर लो। लॉगिन करने के बाद जो ये डैशबोर्ड आपको दिखाई देगा, यहाँ पे थ्री बार दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे देखो लिमिट का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर देना। जैसे लिमिट का ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे होल्ड फंड का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर देना। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे देखो होल्ड आ रहा है। होल्ड का मतलब होता है अगर आपका SBI securities, SBI bank account दोनों लिंक है तो आप यहाँ से डायरेक्टली पैसे होल्ड कर सकते हो बिना यूजर आईडी पासवर्ड के। ट्रांसफर का मतलब होता है कि आपका SBI Securities है और आपका दूसरा बैंक अकाउंट लिंक है तो आप यहाँ से ट्रांसफर कर सकते हो। भले आपका सेम बैंक अकाउंट भी लिंक है तो आप यहाँ से ट्रांसफर कर सकते हो through UPI, through net banking. तो यहाँ से ट्रांसफर हो गया। रिलीज का मतलब होता है कि यहाँ पे आपको रिलीज करना है, अगर आपको फंड जो है रिलीज करना है तो यहाँ से करना है। तो यहाँ पे जो भी आपको अमाउंट है, क्योंकि यहाँ दोनों मेरा सेम बैंक अकाउंट है, सेम सिक्योरिटीज़ है, तो मुझे कोई यूजर आईडी पासवर्ड नहीं पुट करना होगा। इंस्टेंटली मेरा पैसा जो है मेरे बैंक अकाउंट में चला आएगा। तो मान लो मैं यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पुट करता हूँ, यहाँ पे फोर्टीन नाइन्टी सेवन का है, हंड्रेड मैंने पुट किया, बैंक अकाउंट यहाँ पे दिख रहा है। रिलीज फंड के ऑप्शन पे क्लिक किया, यहाँ पे देखो फंड रिलीज सक्सेसफुल हो चुका है। ओके करूँगा तो यहाँ पे हो गया thirteen ninety seven, hundred rupees directly मेरे बैंक अकाउंट में इंस्टेंटली आ चुके हैं। फिर से बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरा ये SBI Securities और SBI बैंक अकाउंट दोनों लिंक था, तो मैं रिलीज पे क्लिक किया, समझ गए। यहाँ पे आपको विड्रॉ पे क्लिक करना है। विड्रॉ मतलब अगर आपका SBI Securities और दूसरा बैंक अकाउंट लिंक है, ICICI, Kotak, Axis, HDFC कुछ भी लिंक है तो आपको ट्रांसफर करना पड़ेगा। इसमें आपको जो है टाइम लगने वाला है, one day one working day का टाइम लगेगा, वो चीज़ ध्यान रख लेना। तो मान लो मैं यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ का ऑप्शन डालता हूँ, डाला यहाँ पे विड्रॉ फंड्स के ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करो। जैसे ही आप क्लिक करोगे, amount can not be greater than available amount for withdrawal, तो यहाँ पे अवेलेबल विड्रॉल जीरो भी है, मतलब यहाँ पे कुछ भी विड्रॉल अमाउंट जो है फिलहाल अभी नहीं है। तो यहाँ पे आप जो भी आपका विड्रॉल अमाउंट होगा, फिलहाल अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो आप देख लेना जो भी विड्रॉल अमाउंट होगा वैसे जो है आप प्लेस कर सकते हो। तो मान लो आपने स्टॉक सेल किया है तो T plus two working days का वेट करना होगा सेटलमेंट होने तक। जब भी सेटलमेंट हो जाएगा आपके फंड्स का, आपके स्टॉक्स का, तब जो है आप इसको विड्रॉ कर सकते हो। ऐसे आपको विड्रॉ करना है। रिलीज और विड्रॉ बता दिया, आपको दो चीज़ें देखनी है। सेम बैंक अकाउंट है तो रिलीज कर सकते हो। SBI securities, SBI bank account, अगर आपका दूसरा बैंक अकाउंट है तो विड्रॉ पे क्लिक करना पड़ेगा। अवेलेबल फंड यहाँ पे आपको दिख जाएगा, उस फंड को आप यहाँ पे विड्रॉ करना, विड्रॉ फंड्स पे क्लिक करना, वन वर्किंग डे के अंदर वो पैसे आपके बैंक अकाउंट में चले आएंगे। ट्रांसफर हिस्ट्री में सब हिस्ट्री आपको दिख जाने वाला है, क्या क्या आपने किया हुआ है ट्रांसफर, क्या आपने यहाँ पे किया हुआ है। इन प्रोसेस फंड ट्रांसफर हो चुका है आपका, सक्सेस हो चुका है, जो भी है आपका सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है, तो सब कुछ ट्रांसफर में आपको दिख जाएगा। समझ गए दोस्तों? तो मैं ऐसा करता हूँ, वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। Trading और Demat Account लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे जाकर ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, मैं नाइट को एट पी लाइव आता हूँ, वहाँ पे आकर पूछ लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहाँ भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन करो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।